दोस्तों, अगर आपने अपना स्टेट बैंक में खाता खुलवा लिया है और आपके पास आपका एटीएम आ गया है और आप अपना एटीएम पिन जनरेट करना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि कैसे आप अपना नेट बैंकिंग के द्वारा आप अपना एटीएम पिन जनरेट करेंगे या फिर आप अपना अगर एटीएम पिन भूल गए हैं तो उसको कैसे फिर से जनरेट करेंगे, उसका पूरा कंप्लीट तरीका आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो दोस्तों बने रहिए इस वीडियो में, देखिए और सीखिए। दो साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो एक लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। तो चलिए दोस्तों अपने वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद से देखिए सर्च बॉक्स में आपको लिखना है ऑनलाइन SBI. देखिए ये रहा है ऑनलाइन SBI का जो है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से दोस्तों देखिए यहाँ online SBI personal banking का ऑप्शन आ रहा है, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। देखिए दोस्तों यहाँ से लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है, इस वाले लॉगिन वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से फिर से यहाँ देखिए कंटिन्यू टू लॉगिन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से दोस्तों आपको अपना यूज़र नेम डालना है और यहाँ पे पासवर्ड डालेंगे। पासवर्ड डालने के बाद से जो ये कैप्चा लिखा हुआ आपको इस बॉक्स में आपको फिल करना है। फिल करने के बाद से लॉगिन वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम भर लेते हैं। देखिए दोस्तों हमने अपना यूज़र नेम, पासवर्ड और ये कैप्चा फिल कर लिया। अब आपको आपको भी इसी तरीके से भर लेना है। भरने के बाद से सिंपली लॉगिन वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से दोस्तों आपके खाते में जो रजिस्टर्ड नंबर है उस पर ओ टी पी आएगा, वो ओ टी पी आपको इस बॉक्स में डालना है। डालने के बाद से सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो चलिए कर लेते हैं। तो दोस्तों देखिए इस तरीके से हम अपना लॉगिन कर लिए हैं। हमारा देखिए इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा आपको। अब आपको देखिए यहाँ से सारा डिटेल्स दिया हुआ है, बिल पेमेंट्स वगैरह कर सकते हैं। लेकिन आपको सीधे यहाँ देखिए ई सर्विस में आप आपको आना है। ई सर्विस में आने के बाद से देखिए एटीएम कार्ड सर्विस का ऑप्शन मिल रहा है, आपको इस वाले बटन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से दोस्तों इस तरह का एटीएम आपको ऑप्शन मिलेगा। इन सारे देखिए यहाँ से आप अपना एटीएम कार्ड ब्लॉक कर सकते हैं, एटीएम पिन जनरेट कर सकते हैं, नया एटीएम कार्ड है तो एक्टिवेट कर सकते हैं। तो देखिए आपको यहाँ से एटीएम पिन जनरेट करने वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से दोस्तों आप किस तरीके से आप अपना जो है यूज़ करना चाहते हैं, जैसे आप अपना प्रोफाइल पासवर्ड जो नेट बैंकिंग का प्रोफाइल पासवर्ड है उससे करना चाहते हैं, या अपने रजिस्टर्ड मोबाइल पे वन टाइम ओटीपी अपन डाल के करना चाहते हैं। तो जैसे मान लीजिए हम ओटीपी वाले ऑप्शन पे करना चाहते हैं तो इस इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से आपको रजिस्टर्ड मोबाइल पे ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे डालना है। डालने के बाद से सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों देखिए इस तरह से आपको ओटीपी भर लेना है। भरने के बाद से सबमिट वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से दोस्तों आपका जो खाता है देखिए यहाँ पे दिखा दिया गया है किस खाते से आप अपना आपका एटीएम कार्ड लिंक है वो दिखाया जाएगा। दिखाने के बाद से देखिए आपको चूज़ कर लेना है, यहाँ पे टिक मार्क लगाना रहना चाहिए। उसके बाद से आपको यहाँ कंटिन्यू वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से दोस्तों देखिए यहाँ पे आपका एटीएम कार्ड का डिटेल्स यहाँ फेच होकर आ गया। देखिए एक्टिव कार्ड स्टेटस एक्टिव दिखा रहा है।
आपको ये कार्ड आपका नंबर पहचान लेना, पहचानने के बाद यहाँ पे देखिए टिक वाला ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद से सीधे सबमिट वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करते ही दोस्तों आपको यहाँ पे देखिए पूछ रहा है enter first two digit digit of your desired pin, मतलब आप अपना पिन जो रखना चाहते हैं उसका पहला दो दो अक्षर जो है आपको यहाँ पे भरना है। तो जैसे मान लीजिए कोई भी आप अपना भरना चाहते हैं तो अपना दो अक्षर पहले भरेंगे। पहले जैसे मान लीजिए एटीएम चार अंकों का होता है तो जैसे पहले आपको पहले पहले इस इस वाले बॉक्स में पहली बार जो आपको दो दो अंक का खाली डालना है, डालने के बाद सबमिट करना है। तो चलिए हम कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए आपने ये पैंतालीस लिख दिया है, दो अंक का हुआ, आपको इस पर के बाद सबमिट वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों देखिए जैसे हमने जब दो अंकों का डाल दिया तो अब SBI के तरफ से जो है आपको जो लास्ट का जो अंक जो बचा हुआ है वो आपको SBI की तरफ से एसएमएस के थ्रू आपके रजिस्टर्ड मोबाइल पे आएगा, तो वो आपको नंबर डालना है, तो वो आपको नंबर डाल के आपको यहाँ सबमिट कर देना है। तो जैसे मान लीजिए हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल पे बीस आया हुआ है तो वो आपको यहाँ पे डाल देना है। डालने के बाद से सबमिट क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो देखिए आपको फिर से अब यहाँ नया स्टेप आपको दिखाया जा रहा है। यहाँ पे बताया जा रहा है कि दोस्तों आपने जो आपने फर्स्ट स्टेप में जब पहली बार आपने जो अंक डाला था दो अंक वो आला, और जो SBI की तरफ से जो मैसेज के थ्रू आया हुआ है वो दोनों अंक आपको साथ में मिला के आपको यहाँ पे डालना है, यानी चारों अंक दोनों दोनों डाल देना है दोस्तों। जो दो नंबर आपने जो डाला वो और जो दो नंबर आया हुआ है बैंक की तरफ से वो आपको डालने के बाद से सबमिट पे आपको क्लिक कर देना। तो चलिए कर लेते हैं दोस्तों। अपना भरने के बाद से आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। देखिए दोस्तों हमारा एटीएम पिन बन जनरेट हो गया, देखिए हमारा अपडेट हो गया सक्सेसफुली, यहाँ पे दिखा दिया है। अब आप अपना एटीएम कहीं से भी अपना यूज़ कर सकते हैं, अपना ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, जो भी आपको कैश निकालना है, कुछ इंक्वायरी करना है, जो भी करना है आप कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था पूरा कंप्लीट तरीका जिसमें मैंने आपको बताया और सिखाया कि कैसे आप अपना नेट बैंकिंग के थ्रू अपना एटीएम कार्ड जनरेट करेंगे, एटीएम कार्ड पिन जनरेट करेंगे, उसका पूरा कंप्लीट ट्यूटोरियल मैंने आपको बताया। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इसी तरीके के वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहेंगे। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।